हाई फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल स्टॉक राइडर्स फ्रेंड्स स्टॉक एनलेसिस व्यूडियो में आपको स्वागत है और आज हम बात करएं ग्रेफाइट इंडिया लिम्टेड इसी स्टॉक के बारे में 52 वीक का हाई है 815, 52 वीक का लोग है 258 कॉंटिटी अभी लाइव मार्केट में ट्रेड हो चुकी है 5,9,257 डिलिवरी कॉंटिटी 2,88,009 डिलिवरी परसेंटेज 56.55 डिलिवरी परसेंटेज अच्छी है ग्रेफाइट इंडिया डॉट कॉम यह है इस कंपनी की वेबसाइट आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं कंपनी के बारे में डिटेल नॉलिज ले सकते हैं मार्केट कैप है 8,299 करोड की डेट है 270 करोड का प्लेज परसेंटेज 0 share holding pattern की बात करेंगे last 3 quarter में फिर मोटर्स की 65.34 से 65.34 constant है FIIs की 7.67 से 11.69 यह बढ़ी है DIs की 7.12 से 5.67 यह थोड़ी कम हुई है एड पब्लिक यानि रिटेलर्स 19.87 से 17.30 यह भी थोड़ी कम हुई है overall share holding pattern सही है ज्यादा खराब नहीं है यह इस stock का one day का chart one day के chart में RSI 35 यह है one week का chart one week के chart में RSI 30 और यह है one hour का chart one hour के chart में RSI 67 overall RSI भी सही है तो यह stock अगर आप कुछ दिन पहले बात करोगे तो यह stock 815 के आसपास में उपर high लगाता है उसके बाद में lower lows लगाते हुए 403 के आसपास में नीचे support लेता है जैसा आप weekly chart में देख पा रहे होगे weekly chart में एक M pattern बनाया है इसने clear और अभी यहां पे इसने एक अच्छा hammer type of candle बना दिया है और अभी यह stock live market में 428 पर trade कर रहा है तो अभी इसी stock में जो लोग उपर के level पे invested है उनके लिए सिर्फ एक ही option है आप invest रही है अगर आप accumulate कर सकते हैं तो कीजिए वरना मैं generally accumulate करता नहीं हो इस stock को जो लोग इस stock में fresh entry देख रहे है 403 का यह नीचे support है इसको SLA के आप current market price पे भी इस stock को buy कर सकते हो इस stock के ऊपर के targets होंगे 442, 467 और 486 यह अभी short term के targets है जिल लोगों को swing trade के लिए देखना होता है 5% के आसपास मिल लिए then exit तो यह उन लोगों लिए target है बाकी आप इस stock को अपनी watch list में लगाके आप watch कर सकते हैं इस stock को आपको लेना है नहीं लेना है वो आपके depend है आप अपने financial advisor से contact कर सकते हैं मेरी जो वीडियो है वो सिर्फ education purpose के लिए है मेरी वीडियो देखके आप buy sell मत लीजिए so friends यह थी सी stock की मेरी best analysis thank you so much